अठारह सालों से इनकी सरकार है, लेकिन एक काम का नाम नहीं लेते जब मंच पे खड़े होते हैं। वहां पे भी धर्म और जाति की बातें और उसी के आधार पर वोट। इनकी पार्टी पूरी तरह से बिखरी हुई है। इनके नेता जो बड़े बड़े नेता हैं उनको इन्होंने परे कर दिया है। किसी को मालूम ही नहीं है कि अगर मुख्यमंत्री बनेगा तो कौन बनेगा, बल्कि ये दूरबीन से जाकर ढूंढ रहे हैं पूरे राजस्थान में कि भाई हमारा नेता कौन बन सकता है। तो बात यह है कि जब नेता आपके सामने आता है तो उसकी बातों के वजन को आप तोलिए। किसानों के कर्ज को माफ करने के लिए पैसा नहीं था, लेकिन संसद को जो सत्तर साल से अच्छा खासा चले आ रहा था संसद भवन, उसको सुंदर करने के लिए आपके पास बीस हजार करोड़ हैं। काले कानून वापस तब लिए गए भाजपा द्वारा जब दो महीनों में उत्तर प्रदेश का विधानसभा का चुनाव आ रहा। तो अभी हाल ही में MODI जी आए थे राजस्थान, मैंने देखा उनका भाषण, कहने लगे कि ये CONGRESS के नेता एक दूसरे को रन आउट करने में लगते हैं, ऐसा बोला उन्होंने। तो मेरे मन में ये बात आई कि भाई इनके बातों में तो कोई वजन ही नहीं है। हमारे सारे नेता, हमारे सारे कार्यकर्ता एकजुट होकर मजबूत बनके रणभूमि में उतरे हुए हैं। बल्कि इनको भाजपा की अपनी स्थिति देखनी चाहिए। इनकी स्थिति क्या है? बिखरी हुई है इनकी पार्टी। हिट विकेट तो ये है राजस्थान में भाजपा वाले। तो ये बात उन्होंने की एक बात और असलियत कुछ और है। कह रहे हैं कि हम लोग रन आउट करते हैं, हिट विकेट इनकी पार्टी है। इनकी पार्टी पूरी तरह से बिखरी हुई है। इनके नेता जो बड़े बड़े नेता हैं उनको इन्होंने परे कर दिया है। किसी को मालूम ही नहीं है कि अगर मुख्यमंत्री बनेगा तो कौन बनेगा, किसी को नहीं मालूम। बल्कि बल्कि ये दूरबीन से जाकर ढूंढ रहे हैं पूरे राजस्थान में कि भाई हमारा नेता कौन बन सकता है, क्योंकि जो बड़े बड़े नेता थे उनको साइड कर दिया इन्होंने। तो बात यह है कि जब नेता आपके सामने आता है तो उसकी बातों के वजन को आप तोलिए कि किस आधार पर कह रहे हैं जो कह रहे हैं। मैं मध्य प्रदेश में थी, मध्य प्रदेश में 18 सालों से इनकी सरकार है और 18 सालों से इनकी सरकार है, लेकिन एक काम का नाम नहीं लेते जब मंच पे खड़े होते हैं। वहां पे भी धर्म और जाति की बातें और उसी के आधार पर वोट। तो 18 साल से आपकी सरकार रही, आप काम पर वोट क्यों नहीं मांग रहे? मैं बताती हूं, अभी अभी कुछ दिनों पहले मैं गहलोत जी के साथ चुनाव प्रचार में निकली थी, तो मैंने गहलोत जी से पूछा, आपने यहाँ राजस्थान में अपनी सरकार में कितने रोजगार दिलवाए हैं? गहलोत जी ने कहा कि देखिए 2 लाख रोजगार तो दिलवा दिए हैं हमने और 1 लाख और की हमने घोषणा की है जिसमें से चालीस हजार प्रोसेस में है।
और आप सोच सकते हैं कि यहाँ हमारी पांच सालों से सरकार है। यहाँ के मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि CONGRESS के शासनकाल में आपको दो लाख रोजगार दिलवाए हैं। 18 सालों से बहनों और भाइयों, मध्य प्रदेश में भाजपा की सरकार चल रही है, 18 सालों से। साढ़े तीन सालों में उन्होंने 21 रोजगार दिलवाए हैं। यहाँ पांच सालों में दो लाख, वहां साढ़े तीन सालों में 21, सिर्फ 21 रोजगार दिलवाए हैं। यहाँ पाठशालाएं खोली हैं, इंग्लिश मीडियम की पाठशालाएं। मैंने पूछा मुख्यमंत्री जी से कि हर जिले में है इंग्लिश मीडियम की पाठशाला? हंसने लगे, कहे हर जिले में क्या, गांव-गांव में खोल रहे हैं हम। वहां मध्य प्रदेश में 18 सालों से इनकी सरकार चल रही है, पाठशालाएं बंद हो रही हैं, 7000 से ज्यादा स्कूल बंद हो चुके हैं। यहाँ पे केकड़ी में आपके लिए नया जिला बनाया गया, यहाँ पे चा-, 400 बेड का अस्पताल बनाया गया। जब कोरोना हुआ तो काफी जानें इन चीजों से बची। बे-, पिछले 5 सालों में CONGRESS की सरकार ने जो काम किया, जो आपकी सेवा की, उसी के आधार पर हम आपसे वोट मांगते हैं। यहाँ पे जो आपकी सरकार है, अगर हम देखें तो चाहे हमारी यहाँ की सरकार को देखें, चाहे छत्तीसगढ़ में CONGRESS की सरकार को देखें, तो किसानों के लिए कितना काम किया है। 15,000 करोड़ का कर्ज माफ हुआ है। आप पूछिए जरा, किसी प्रदेश में भाजपा ने किसान का कर्ज माफ किया है? आपने काले कानून की बात की और वही मंत्री इनके साथ मंच पे बैठा रहता था। जब वो काले कानून आए तब किसान की कोई सुनवाई हुई? एक साल होने वाला था, किसान सड़क पे बैठा रहा, सैकड़ों किसान शहीद हुए, पानी नहीं था, बिजली भी नहीं थी, उस समय सड़क पे ही बैठे थे, लेकिन उनकी सुनवाई नहीं हुई। सुनवाई तब हुई, काले कानून वापस तब लिए गए भाजपा द्वारा जब 2 महीनों में उत्तर प्रदेश का विधानसभा का चुनाव आ रहा था। चुनाव आने तक कोई सुनवाई नहीं हुई। हम जब कहते हैं प्रदेशों में कि हम कर्ज माफ करेंगे किसानों के, तो मालूम है ये लोग क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? कहते हैं पैसे नहीं है इन चीजों को करने के लिए। जिस समय किसानों का आंदोलन चल रहा था, उस समय उत्तर प्रदेश के किसान का 15,000 करोड़ का बकाया था, गन्ने का बकाया, गन्ने का 15,000 करोड़ का बकाया था। उसके थोड़े ही बाद MODI जी की सरकार ने कहा कि हम 20,000 करोड़ रुपए खर्चेंगे, दिल्ली का जो संसद भवन है उसको सुंदर बनाना है। तो हम उस समय पूछ रहे थे कि ये जो 15,000 करोड़ का जो बकाया है गन्ने का, ये क्यों नहीं दे रहे हो? कह रहे थे हमारे पास पैसा नहीं है।
किसानों के कर्ज को माफ करने के लिए पैसा नहीं था, लेकिन संसद को जो सत्तर साल से अच्छा खासा चले आ रहा था संसद भवन, उसको सुंदर करने के लिए आपके पास बीस हजार करोड़ हैं। क्यों? क्योंकि उसको करने से आपका मान सम्मान बढ़ रहा है और किसानों की कोई परवाह ही नहीं है आपको।